वैसे इंसानों की आखें काफी ज़्यादा अमेजिंग है लेकिन क्या आपको पता है कुछ खुबसूरत जानवरों की आखें इतनी ज़्यादा खुबसूरत होती है कि आप उसे एक बार देखेंगे तो देखते ही रह जाएंगे क्रियेचर वाइल्ड के इस एपिसोड में हमाज आपको जानवरों की कुछ खुबसूरत आखों से मिलवाने जा रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं नमबर फाइव ओल आई उल्लू की आखें उसके चेहरे के सामने होती हैं जिसकी वज़ा से ये अपने शिकार को बहुत अच्छी तरीके से देख सकता है इसकी आखें थोड़ी बहुत इंसानों से मिलती जुलती हैं ये एक बार में एक जगा फोकस कर सकता है इसलिए अपनी करतम घुमा घुमा कर इधर अधर देखता है वैसे तो इसकी आखें राध में काफी अच्छे से देख सकते हैं इसके बड़े शरीर पर ये खुबसूरत आखें काफी ज़्यादा सुन्दर लगती है इस मचली की आखें डवलू की तरह होती है ये मचली अपनी आख की अनोखे डिजाइन की वज़े से काफी जादा मशूर है ये अपनी आख की मदद से काफी तूड तक देख सकती है जब पानी की घहराई में रोशनी कम हो जाती है तो यह अपनी आखों को और भी बढ़ा कर सकती है और यह अपनी अवशक्ता की अनुसार अपनी आखों को छोटा या बढ़ा करके देख सकती है दोस्तों कैसी लगी इस मचली की अनोखी आखें आपको हमें कमेंट में सरूर बदाएं नमबर त्री यह जीव थोड़ा थोड़ा ड्रैगन फ्लाई से मिलता जुलता है और इसके क्रिश्टल जैसी आखें लोगों को अपनी तरफ काफी चादा करचित करती है इसकी आखें तीन हजार छोटे छोटे सेल से मिलकर बनी वैसे तो यह 360 डिकरी तक देख सकता है यह जीव अंटांटिका को छोड़ कर हर जगा पर पाया जाता है दोस्तो इस प्यारे जीव की आखें बहुत ही ज़्यादा खुबसूरा थे नमबर टू गीको आई दोस्तो वैसे तो छिपकली पढ़ जाती की सबसे सुन्दर चीज उसकी आखें ही होती है और इसकी आखें काफी तेज होती है इसकी आखें हम इंसानों से भी ज़्यादा कलर्स को देख सकती है इसकी आखें अंधेरे में भी किसी भी कलर को देखने में शक्षम होती है और काफी ज़्यादा खुबसूरत भी होती है इसकी आँखें काफी बड़ी और सेंसिटिव होती है अगर आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो हमारे पहले नंबर की खुबसूरत आखों को देखने से पहले चैनल को सस्क्राइब कर दिजिए समुद्र बे रहने वाला ये जीव काफी छोटा होता है लेकिन इसका पंच इतना चोर का लगता है कि अच्छे अच्छे जानवरों को हिला कर रख दे और इसकी दूसरी सबसे खास बात है इसकी खुबसूरत आखें जो कि देखने में काफी ज़्यादा खुबसूरत लगती है और इसकी आखें काफी अलग-अलग काम भी कर सकती है इसकी एक आख से right में और तूसरी आख से left में तेक सकता है इसकी आखों में 12 तरह के receptor होते हैं जो इन्हें किसी भी color को identify करने में बहुत जादा help करता है आज के लिए बस इतना ही तो कैसा लगा आपको हमारा ये अनोखा वीडियो I hope आपको अच्छा ही लगा होगा अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आयो तो हमारे चैनल को सुस्क्राइब करें